नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Focus Power पे। तो आज की वीडियो में हम शुरू कर रहे हैं डीआरडीओ एग्ज़ाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण थाउजेंड एमसीक्यू सीरीज़, जिसमें हम वन लाइनर और एमसीक्यू के फॉर्म में आपको एक हज़ार से भी ज़्यादा क्वेश्चन डिस्कस कराएंगे। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। अगर आपने इससे पहले की वीडियो क्लासेस नहीं देखी है, तीन क्लासेस ले चुके हैं इससे पहले, जिसमें आपको दो मॉडल पेपर सॉल्व किए गए हैं और एक वीडियो में हंड्रेड क्वेश्चन कवर किए गए हैं। अगर आपने वो क्लासेस नहीं देखी तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए क्लास के लिंक से जाके डायरेक्टली आप देख सकते हैं। तो आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, एक रेडिएटर में जल परिवहन किस प्रकार से होता है? तो रेडिएटर में जल का परिवहन मीन्स जल का जो कूलेंट और पानी होता है वो किस तरीके से फ्लो करता है। तो उच्च टैंक से निम्न टैंक की ओर, यानी कि अपर टैंक से लोअर टैंक की ओर रेडिएटर का जल परिवहन होता है। सेकंड क्वेश्चन, इंजन के बढ़ाने पर रेडिएटर निर्गम होज के चिपक जाने का कारण क्या है? तो थर्मोस्टेट कार्य नहीं करेगा तो निर्गम होज चिपक जाएगा, टेम्परेचर ज़्यादा होने के कारण चिपक जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दाब युक्त शीतलन प्रणाली में किस प्रकार का रेडिएटर ढक्कन प्रयोग करते हैं? तो प्रेशर प्रेशर सिस्टम में जो प्रेशर कूलिंग सिस्टम होता है उसमें किस तरीके से रेडिएटर रेडिएटर ढक्कन का यूज़ किया जाता है? तो अब प्रेशर कैप होती है, रेडिएटर कैप जो होती है वह प्रेशर टाइप की होती है। तो दाबपूर्ण रेडिएटर ढक्कन जो शीतलक के उबाल को रोके, तो जो बॉइलिंग टाइम बॉइलिंग होती है कूलेंट की उसको रोक सके, इसीलिए प्रेशर कैप का यूज़ किया जाता है रेडिएटर में। और प्रेशर कैप जो होती है उसमें दो वाल्व लगे रहते हैं, एक होता है प्रेशर वाल्व और दूसरा होता है प्रेशर वाल्व और दूसरा होता है vacuum valve, second vacuum valve. तो ये दो वाल्व लगे रहते हैं रेडिएटर प्रेशर कैप में। Next question, water cooling system में सिलेंडर ब्लॉक और सिलेंडर हेड में बने होते हैं। तो सिलेंडर वाटर जैकेट बने रहते हैं सिलेंडर ब्लॉक में भी और सिलेंडर हेड में भी। जिन वाटर जैकेटों के अंदर ही कूलेंट चलता है और वाटर चलता है, जिससे इंजन का ऑपरेटिंग टेम्परेचर भी लाया जाता लाया जाता है ताकि इंजन का टेम्परेचर ज़्यादा ना बढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेडिएटर में तांबे या पीतल की पतली पाइप लगाई जाती है क्योंकि यह ऊष्मा स्थानांतरण जल्दी से करती हैं। तो रेडिएटर की जो कोर होती है और पाइप होती है वो किसकी बनाई जाती है? तांबे और पीतल की। क्यों बनाई जाती है? क्योंकि उनमें जो हीट की स्थानांतरण करने की क्षमता है तांबे और पीतल में ज़्यादा रहती है, तो इसीलिए बनाई जाती है। लेकिन अब जो मॉडर्न डे व्हीकल्स आ रहे हैं उनमें एल्यूमिनियम की ये रेडिएटर बनाए जा रहे हैं। तो आपको क्वेश्चन के अनुसार देखना है, अगर तांबा या पीतल, अगर किसी ने पूछ दिया कि मॉडर्न डे व्हीकल में किस तरीके का रेडिएटर यूज़ करते हैं या किस मटेरियल का करते हैं, तो उस टाइम पे आपको तांबा या पीतल नहीं लगाना है, तो उस टाइम पे आपको एल्यूमिनियम करना है। तो डिस्कस करते हैं अगला क्वेश्चन, वाटर कूलिंग सिस्टम में पानी को किस प्रकार ठंडा किया जाता है? तो रेडिएटर के द्वारा पानी को ठंडा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेडिएटर में पानी कम हो जाने का कारण है। तो किस कारण से रेडिएटर में पानी कम हो सकता है? या तो होस पाइप में लीकेज है या फिर कोर से लीकेज है। तो जो रेडिएटर कोर है अगर वो पंक्चर हो जाती है तो उस कारण से भी लीकेज होती है, या फिर होस पाइप की होस पाइप जो उसकी क्लैंप है प्रॉपर नहीं लगी है तो उस कारण से भी पानी लीकेज करता है, कूलेंट लीकेज करता है, तो जिसके कारण रेडिएटर में पानी की कमी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, थर्मोस्टेट वाल्व खुलता है तो लगभग 80 डिग्री पे थर्मोस्टेट वाल्व खुलता है, 80 डिग्री सेल्सियस पे। तो आपको ऑप्शन के अकॉर्डिंग लगाना है, जो 80 के नियर बाय में ऑप्शन होंगे आपके एग्जाम में उसी पे आपको टिक करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेडिएटर किस धातु से बनाए जाते हैं? तो अभी आप पिछले क्वेश्चन में डिस्कस किया था, तो रेडिएटर तांबा, पीतल और एल्यूमिनियम के बनाए जाते हैं। तो जो मॉडर्न डे व्हीकल है उसमें एल्यूमिनियम के ही रेडिएटर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंजन के अधिक गर्म होने का कारण है। तो इंजन का अधिक गर्म होने का कारण क्या चीज़ है? तो कूलिंग सिस्टम का सही तरीके से काम ना करना। अगर कूलिंग सिस्टम सही तरीके से काम नहीं करेगा तो इंजन गर्म होगा। Next question, anti freeze solution में क्या होता है? तो एंटी फ्रीज सोल्यूशन में होता है ग्लिसरीन और अल्कोहल। ग्लिसरीन और अल्कोहल होने के कारण वह जो कूलेंट होता है वो जल्दी से जमता नहीं है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। टू स्ट्रोक इंजन में कौन सा लुब्रिकेशन सिस्टम होता है? तो टू स्ट्रोक इंजन में होता है पेट्रो ऑयल लुब्रिकेशन सिस्टम, जिसको पेट्रो ऑयल लुब्रिकेशन सिस्टम को एक और अन्य नाम से भी जानते हैं, जिसको हम मिस्ट लुब्रिकेशन सिस्टम भी कहते हैं, जिसमें हमें पेट्रोल के साथ लुब्रिकेशन ऑयल को मिलाना होता है। Next question, oil pressure relief valve किससे खुलता है? तो ऑयल के प्रेशर से खुलता है, ऑयल के दबाव से ऑयल प्रेशर रिलीफ वाल्व खुलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, केम शाफ्ट पर बने स्पाइरल गियर द्वारा कौन सा ऑयल पंप चलाया जाता है? तो गियर व्हील टाइप का जो ऑयल पंप होता है उसको हम केम शाफ्ट के स्पाइरल गियर के द्वारा चलाते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑयल पंप का कार्य है। तो ऑयल पंप का कार्य क्या है? दबाव के साथ ऑयल को भेजना। तो ऑयल गैलरी में प्रेशर के साथ ऑयल पंप का काम ऑयल को भेजना है ऑयल गैलरी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी तरल पदार्थ के बहने के गुण के विरोध को क्या कहते हैं? तो कोई भी तरल पदार्थ है तो वो कितनी तेज़ी से बह रहा है, तो उसके जो विरोध करने का गुण होता है वह कहलाता है विस्कोसिटी। तो यही होता है, जैसे तेल होता है, तेल को अगर हम फर्श पे डालेंगे तो वो जल जल्दी से फैल जाएगा, और अगर हम कुछ तेल से गाढ़ी चीज़ डालेंगे लिक्विड में तो वह फर्श में अधिक लेट से फैलेगा। अगर हम पानी डालते हैं तो पानी सबसे तेज़ फर्श पे फैल जाता है, तेल से भी तेज़। तो वही है, पानी के अकॉर्डिंग तेल की विस्कोसिटी ज़्यादा है, और तेल के अकॉर्डिंग अगर हम कुछ लिक्विड डालते हैं, हार्ड लिक्विड जो कि सेमी लिक्विड टाइप का हो, जैसे ग्रीस टाइप का, तो उसको वो बहता नहीं है। तो यही चीज़ विस्कोसिटी कहलाती है कि उसका बहने के विरोध कितना करता है।
तो यही इसकी मेजरमेंट होती है विस्कोसिटी की। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी स्नेहक का वह ताप जिस पर वह भाप बनकर उड़ने लगता है। तो कोई भी अगर कोई भी लुब्रिकेंट है, अगर वो वेपर बन के उड़ रहा है तो वह उसका फ्लैश पॉइंट कहलाता है। जिस पॉइंट से वह वेपर बनना शुरू कर लेता है, भाप बनना शुरू कर देता है, तो उसी पॉइंट को हम फ्लैश पॉइंट के नाम से जानते हैं उस लुब्रिकेंट के। नेक्स्ट क्वेश्चन, लुब्रिकेशन ऑयल को किससे ठंडा किया जाता है? तो ऑयल कूलर के थ्रू लुब्रिकेशन ऑयल को ठंडा किया जाता है। तो अलग से एक ऑयल कूलर भी लगा रहता है जिसके थ्रू ऑयल को, इंजन ऑयल को ठंडा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तेल पंप का प्रयोग तेल पंप से गैलरी में लाना है। पंप को निम्न में, निम्न से चलाया जाता है। तो केम शाफ्ट पेंच गियर के द्वारा पंप को चलाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तेल पंप सहित वाहन इंजन स्नेहक प्रणाली के प्रकार को कहते हैं। तो दाबकृत स्नेहक प्रणाली, तो फोर्स फीड टाइप स्नेह, फोर्स फीड लुब्रिकेशन सिस्टम कहते हैं, जिसमें अगर ऑयल पंप लगा रहता है, जिस ऑयल जिस लुब्रिकेशन सिस्टम में ऑयल पंप लगा रहता है उसको हम कहते हैं प्रेशर टाइप लुब्रिकेशन सिस्टम, दाबकृत स्नेहन प्रणाली। नेक्स्ट, स्नेहक का मुख्य कार्य संपर्क में आने वाले दो पृष्ठों के बीच क्या कम करता है? तो लुब्रिकेंट का कार्य क्या होता है? दो दो सतहों के बीच घर्षण कम करना, मीन्स फ्रिक्शन को कम करता है लुब्रिकेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक इंजन में पुश रॉड किन दो पार्टों के बीच होता है? तो पुश रॉड होता है वाल टैपेट और रोकर आर्म के मध्य में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक इंजन पर तेल पंप कहाँ फिट होता है? तो ऑयल पंप फिट होता है क्रैंक केस के बिल्कुल नीचे फिट होता है oil pump. Next question, turbocharger में टरबाइन किस प्रकार वर्णित किया जाता है? तो टर्बोचार्जर एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड के गैस से चलता है और एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड पे लगाया जाता है टर्बोचार्जर। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्रैंकशाफ्ट की हीट ट्रीटमेंट विधि क्या है? तो नाइट्राइडिंग क्रैंकशाफ्ट की हीट ट्रीटमेंट विधि है। नेक्स्ट है, इंजन में मिसफायरिंग किसके कारण होता है? तो कम वाल्व क्लियरेंस के कारण इंजन में मिसफायरिंग होती है। अगला प्रश्न है, इंजेक्टर हीटर प्लग किस स्थान पर लगे होते हैं? तो वाल्व वाल्व दरवाजे पर इंजेक्टर हीटर प्लग लगे रहते हैं, जिससे कि कंबशन चैम्बर का टेम्परेचर जल्दी से बढ़ाया जा सकता है, ताकि सर्दियों में जो स्टार्टिंग हो वो अच्छी तरीके से और तुरंत हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कैम शाफ्ट पर कैम लोब की संख्या कितनी होती है? तो कैम शाफ्ट पर कैम लोब की संख्या सिलेंडर की संख्या की दोगुनी होती है। जितनी सिलेंडर की संख्या होगी उससे दोगुनी होती है कैम शाफ्ट पर कैम लोबों की संख्या। नेक्स्ट क्वेश्चन, डीजल इंजन में सक्शन स्ट्रोक के समय सिलेंडर में आता है, तो केवल शुद्ध हवा जाती है सक्शन स्ट्रोक के समय। नेक्स्ट है, टीडीसी से बीडीसी की दूरी तो कितनी होती है? तो ऊपर से जो टॉप डेड सेंटर होता है, TDC means top dead centre, BDC means bottom dead centre. तो टॉप डेड सेंटर से बॉटम डेड सेंटर की दूरी होती है 180 डिग्री। जब आपकी क्रैंकशाफ्ट 180 डिग्री घूमेगी तो आपका एक टीडीसी से बीडीसी तक का पूरा पिस्टन का जो ट्रेवल होता है वो कंप्लीट हो जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, पिस्टन रिंग में साइड क्लियरेंस रखा जाता है, तो साइड क्लियरेंस कितना रखा जाता है ये आप देख रहे होंगे, 0.038 से 0.102 mm तक रखा जाता है साइड क्लियरेंस पिस्टन रिंग में। नेक्स्ट है, फोर स्ट्रोक इंजन में एक साइकिल पूरा करने में केम शाफ्ट के चक्कर होते हैं, तो फोर स्ट्रोक में होता है एक चक्कर, एक साइकिल पूरा करने में केम शाफ्ट के एक चक्कर होते हैं और क्रैंक शाफ्ट के दो चक्कर होते हैं फोर स्ट्रोक इंजन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, पिस्टन पर पिस्टन पर स्लॉट काटने के कारण है, तो पिस्टन विस्तार रोकने के लिए, जब पिस्टन गर्म होता है तो पिस्टन एक्सपेंड करता है, गर्म गर्म होने के कारण एक्सपेंड करता है, तो उस एक्सपेंशन को ही रोकने के लिए पिस्टन पर स्लॉट काटे जाते हैं। मीन्स जब पिस्टन विस्तार करता है, फैलता है, तो उसको ही पिस्टन का एक्सपेंशन कहते हैं, तो उसी चीज़ को रोकने के लिए पिस्टन पर स्लॉट काटे जाते हैं। नेक्स्ट है, इंजन वाल्व किससे ऑपरेट होते हैं, तो इंजन वाल्व कैम शाफ्ट के थ्रू ऑपरेट होते हैं। अगला प्रश्न, इंजन का कंप्रेशन लीकेज रोकने के लिए कौन सी रिंग फिट की जाती है, तो कंप्रेशन को लीकेज से रोकने के लिए कंप्रेशन रिंग फिट की जाती है और मिनिमम कंप्रेशन रिंग होती है, दो कंप्रेशन रिंग लगी रहती है मिनिमम। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिलेंडर की दीवारों व पिस्टन के बीच कुछ गैप रखा जाता है, क्यों रखा जाता है? ताकि वह गर्म होने पर पिस्टन जाम ना हो जाए। तो जब गर्म होगा, टेम्परेचर बढ़ेगा तो पिस्टन एक्सपेंड करेगा, इसीलिए क्लियरेंस दिया जाता है। अगर पिस्टन हल्का सा एक्सपेंड भी करे तो क्लियरेंस रहेगा तो वह इंजन में चिपकेगा नहीं और इंजन सीज नहीं होगा, तो इसीलिए हल्का सा क्लियरेंस दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, समय से पूर्व वाल्व का खुलना कहलाता है, तो वाल्व लीड कहलाता है समय से पूर्व खुलना। तो इसके बारे में पिछली वीडियो में भी डिस्कस किया था। तो समय से पूर्व खुलेगा तो वाल्व लीड कहलाएगा, समय के बाद खुलेगा तो वाल्व लेग कहलाएगा। और अगर एक साथ दोनों वाल्व खुलेंगे तो वह कंडीशन कहलाएगी ओवरलैप। क्या कहलाएगा वह? ओवरलैप पीरियड, वाल्व ओवरलैप। जब इनटेक और एग्जॉस्ट वाल्व दोनों खुले रहेंगे, लेट खुलेगा तो लेग वाल्व लेग होगा और जल्दी खुलेगा तो वो वाल्व लीड होगा। तो ये है वाल्व टाइमिंग डायग्राम की टर्मिनोलॉजी। नेक्स्ट है, स्केवेंजिंग किसके लिए किया जाता है? तो शक्ति निर्गम के लिए किया जाता है, पावर पावर का आउटपुट बढ़ाने के लिए स्केवेंजिंग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, डीजल इंजन के सिलेंडर में ईंधन पिस्टन की किस अवस्था में इंजेक्ट होता है? तो संपीड़न स्ट्रोक के समय टीडीसी के समीप। तो डीजल इंजन में डीजल कब इंजेक्ट किया जाता है? जैसा ही कंप्रेशन स्ट्रोक खत्म होने वाला होता है और पिस्टन बिल्कुल टीडीसी के पास पहुँचने वाला होता है, तो उसी टाइम आपका डीजल इंजन इंजेक्ट हो, डीजल इंजेक्ट होना शुरू हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब दोनों वाल्व एक साथ खुले हैं तो उस स्थिति को क्या कहते हैं? तो वाल्व ओवरलैप पीरियड कहते हैं। अभी आपको पिछले क्वेश्चन में डिस्कस किया था। Next question, external combustion engine में ईंधन जलाने का स्थान होता है, तो बाहर होता है, कंबशन चैम्बर में नहीं होता है, बाहर होता है। और वह जलाने का, ईंधन जलाने का स्थान भी बड़ा होता है वह कंबशन, एक्सटर्नल कंबशन इंजन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनल कंबशन इंजन में A wait a minute, internal combustion engine में ईंधन जलाया जाता है, तो कंबशन चैम्बर के अंदर ईंधन जलाया जाता है इंटरनल कंबशन इंजन में। अगला प्रश्न है, कुछ ईंधन इंजेक्शन पंप में विद्युत सोलेनाइड क्यों दिया जाता है? तो चालू करने के लिए अतिरिक्त ईंधन देने हेतु। तो अगर जब सोलेनाइड स्विच इसलिए दिया जाता है ताकि जो फ्यूल हो एक्स्ट्रा दिया जाए स्टार्टिंग के टाइम पे, रिच मिक्सचर प्रोवाइड कराने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा कार्बोरेटर उल्टा फिट किया जाता है? तो अप ड्राफ्ट कार्बोरेटर। तो अप ड्राफ्ट कार्बोरेटर को उल्टा फिट किया जाता है। कार्बोरेटर का जब चैप्टर डिस्कस करेंगे तो उसमें आपको बताएंगे कि कार्बोरेटर कितने प्रकार के होते हैं। अप ड्राफ्ट होता है, डाउन ड्राफ्ट होता है, साइड ड्राफ्ट होता है। बाइक में कौन सा कार्बोरेटर लगता है, कौन सी कार में क्या लगता है, तो ये सब आपको कार्बोरेटर वाले टॉपिक में डिस्कस करेंगे। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हॉरिजेंटल कार्बोरेटर इनलेट मैनिफोल्ड पर कहाँ फिट रहता है? तो हॉरिजेंटल कार्बोरेटर रहता है किनारे पर फिट रहता है। नेक्स्ट है, कार्बोरेटर में अलग अलग हवा तथा पेट्रोल के कई मार्ग बनाए जा, जाते हैं, वो कहलाते हैं, तो वो कार्बोरेटर सर्किट कहलाते हैं, जो अलग अलग मार्ग बनाए जाते हैं पेट्रोल और हवा के लिए। नेक्स्ट है, कार्बोरेटर में वेंचुरी का काम होता है, तो हवा जाने के मार्ग को पतला करता है। तो जो कार्बोरेटर की वेंचुरी होती है वहाँ पे हवा एंटर करने का जो मार्ग रहता है उसको पतला कर देते हैं। नेक्स्ट है, ठंडे इंजन को स्टार्ट करने के लिए चौक वाल्व काम में लिया जाता है। तो मिश्रण में पेट्रोल का अनुपात बढ़ाने के लिए चौक वाल्व को जब हम खींचते हैं तो पेट्रोल का जो मिक्सचर होता है वो ज़्यादा बढ़ता है, हवा कम जाती है, पेट्रोल ज़्यादा जाता है, जिससे कि इंजन स्टार्ट जल्दी से हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पावर सिस्टम के आधार पर कार्बोरेटर का प्रकार है। तो पावर सिस्टम के आधार पर वैक्यूम ऑपरेटेड कार्बोरेटर होते हैं। और लास्ट क्वेश्चन आज की वीडियो का, कार्बोरेटर में मेन जेट किस में खुलता है? तो मेन जेट खुलता है कार्बोरेटर में एयर हॉर्न में। तो ये था आज की वीडियो के प्रश्न, प्रथम 50 प्रश्न। तो ये जो श्रृंखला शुरू कर रहे हैं हम 1000 प्रश्नों की, ये आपको रोज़ शाम को 8 बजे इसी चैनल पे आपको वीडियो प्रोवाइड की जाएगी। तो तब तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जो भी व्हीकल मैकेनिक से BRO vehicle mechanic, अगर आपका एग्ज़ाम, अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं रेलवे टेक्नीशियन के लिए तो उसके लिए भी आपके लिए हेल्पफुल होने वाली है। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद।